नीतीश कुमार की रणनीति ने एक बार फिर से सबको चौंका के रख दिया है। नीतीश कुमार की राजनीतिक चाल को आज तक कोई भांप नहीं पाया है और राजनीतिक जानकार ऐसा मानते हैं कि उनकी अगली चाल क्या होगी, इसके बारे में उनके सबसे ज्यादा करीबी लोगों को भी मालूम नहीं होता है। सिर्फ और सिर्फ नीतीश कुमार ही बता सकते हैं कि वो अगली चाल क्या चलने वाले हैं। जिस प्रकार से नीतीश कुमार हर दम हर फैसले को लेकर के अपने राजनीतिक कद को ऊंचा करते जा रहे हैं, इससे बीजेपी की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही है। एक बार फिर से नीतीश कुमार ने एक ऐसा राजनीतिक जाल बुना है जिससे बीजेपी के पसीने छूट रहे हैं। नमस्कार, मेरा नाम है अभिषेक तिवारी और आप देख रहे हैं Bole Bharat. पूरे भारतवर्ष में राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव होना है, इसके लिए तारीखों का ऐलान कर दिया गया है। लेकिन इन चुनावों से परे उठकर नीतीश कुमार ने एक ऐसी चाल चली है जिससे बीजेपी के पसीने छूट रहे हैं। दरअसल एक बार फिर से राजनीतिक गलियारों में नीतीश कुमार के नामों की चर्चा बड़े जोर शोर से होने लगी है। नीतीश कुमार में हर वो एक काबिलियत है जिसकी, जिसमें एक राष्ट्रपति बन, बनने की निशानी नजर आती है और राष्ट्रपति पद के लिए सबसे सुयोग्य उम्मीदवार अभी बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को बताया जा रहा है। दरअसल बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर के उनके आ, कह सकते हैं नेताओं के द्वारा या फिर बिहार सरकार के एक मंत्री के द्वारा बयान आया है कि नीतीश कुमार राष्ट्रपति पद के लिए सबसे सुयोग्य और कर्मठ नेताओं में एक हैं, तो सबसे सुयोग्य उम्मीदवार हो सकते हैं। ऐसे में नीतीश कुमार के नामों की चर्चा यह बताने के लिए काफी है कि एक बार फिर से नीतीश कुमार और उनके दल के लोगों के द्वारा बीजेपी पर पावर पॉलिटिक्स कर अपने मन की मनमानी करने की कोशिश की जा रही है। बेचारी बीजेपी इस बार इतनी बुरी फंसी है राष्ट्रपति पद के चुनाव को लेकर कि मानो इससे पहले कभी यह संकट आया ही ना हो। धर्म संकट में पड़ी बीजेपी अब यह जान चुकी है कि अगर नीतीश कुमार के नामों का ऐलान या फिर नीतीश कुमार के नामों पर मंथन उसके अंदर नहीं किया गया तो नीतीश कुमार विपक्ष के तरफ से नामित किए जा सकते हैं। जिस प्रकार से अभी से ही लगातार मंत्री श्रवण कुमार का बयान सामने आया और उसके बाद राजनीतिक गलियारों में नीतीश के नामों को लेकर एक हलचल से बढ़ गई। नीतीश कुमार पहले दो ह-, दो हज़ार बाईस महीना फरवरी का था जब इस इनके नामों की चर्चा राष्ट्रपति पद को लेकर किया गया और नीतीश कुमार ने इसे सिरे से खारिज कर दिया। नीतीश कुमार ने कहा था कि महज यह चर्चाएं हैं, अटकलें हैं, इसमें कोई आधार नहीं नजर आता है। लोगों का मन है कहने का, जिनका जो मन करता है लोग कहते हैं, स्वतंत्र हैं। लेकिन एक बार फिर जब अभी अगर नामों की चर्चा की जा रही है तो आप जरा समझिए, जदयू पार्टी के अंदर जदयू का चाहे वो छुटवैया नेता हो या बड़े से बड़े कदावर नेता, सभी के द्वारा एक बातों का इस्तेमाल हमेशा किया गया है कि पार्टी के अंदर सर्वमान्य नेता के तौर पर आज भी नीतीश कुमार मौजूद हैं। उनकी एक फरमान पूरी पार्टी के कार्यकर्ता से लेकर समर्थकों को तक के लिए कानून बन जाता है। और ऐसे में इतने बड़े पद के लिए इतने बड़े पैमाने पर आकर के नामों को उछालना, नामों के लिए दावेदारी करना, नामों को लेकर के बेहतर बताना, क्या ये सब कुछ नीतीश कुमार के अनजाने में हो रहा है? मतलब साफ है कि हरी झंडी आलाकमान से मिल चुकी है। सर्वमान्य नेता अगर नीतीश कुमार हैं तो नीतीश कुमार ने ही इसकी हरी झंडी दी है। राजनीतिक जानकार तो यह मानने लगे हैं कि यह भी एक नीतीश कुमार की चाल है। हालांकि बिहा-, पूरे बिहार में नीतीश कुमार को लेकर कई प्रकार की अभी खबरें चलाई जा रही हैं। देश में क्या कुछ हो रहा है, सबसे बड़ी बात तो यह है कि नीतीश कुमार की पार्टी अभी हालिया में जाकर के बीजेपी शासित प्रदेश कह सकते हैं उत्तर प्रदेश में चुनावी ताल ठोकी है। उसके बाद से लगातार नीतीश कुमार की चर्चाएं हो रही है राष्ट्रपति पद के नाम के लिए, और ऐसे में एक बार फिर से जातीय जनगणना के मसले पर कठोर फैसले लेने में कामयाब रहे नीतीश कुमार अब विपक्षी नेताओं को भाने लगे हैं। विपक्षी नेता अब यह समझ गए हैं कि नीतीश कुमार बीजेपी के साथ रहकर भी अपने एजेंडे पर काम करने वाले नेताओं में शुमार हैं। ऐसे में नाम चाहे ममता बनर्जी का हो या फिर केरल से लेकर के छत्तीसगढ़ तक की राजधानी तक का हो, क्या कुछ होगा आगे आपको बताएंगे। जिस प्रकार से अभी नामों की चर्चाएं लगातार चलाई जा रही है, ऐसे में नीतीश कुमार के एजेंडा अब स्पष्ट नजर आ रहा है। जो कुछ भी होगा आगे आपको बताएंगे। फिलहाल इस खबर में इतना ही रहने दीजिए। नमस्कार।